नमस्कार दोस्तों यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम करने वाले हैं LLB और B.ALLB के UP LAND LAW का MCQ Question paper solve जो कि आप देखने वाले हो, ठीक है। तो दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहला है कि किराया देने का आसामी का दायित्व है। इसका आंसर है दोस्तों भूमिधरों को और ग्राम सभा को। इसका आंसर सा हो जाएगा दोस्तों, दोनों को है। किसको? आ और बा दोनों को है। सेकंड क्वेश्चन है दोस्तों, वसीयत स्थानांतरण नहीं है पर विधि है। वसीयत को स्थानांतरण नहीं है पर विधि है, हस्तांतरण की, हस्तांतरण की विधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन एक असामी की काश्तकारी की प्रकृति के अनुसार बेदखली का आधार नहीं है? ठीक है, तो इसका आंसर है दोस्तों सा, एक विकलांग व्यक्ति के आसामी को बेदखल करना। विकलांग, एक विकलांग व्यक्ति को आसामी से बेदखल नहीं किया जा सकता है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यदि मुआवजे के भुगतान के लिए कोई आदेश नहीं दिया जाता तो बेदखली आदेश है शून्य हो जाती है। क्या हो जाती है दोस्तों? शून्य हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इससे अधिक की अवधि के लिए आसामी को पट्टा नहीं दिया जा सकता है। पाँच वर्ष से अधिक, क्या है? पाँच वर्ष से अधिक आसामी को पट्टा नहीं दिया जा सकता है। रिसीवर की नियुक्ति के लिए भूमि की पूर्व कुर्की है, इसका मतलब कोई आंसर नहीं है, इसका पता नहीं चल पाया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, उत्तर प्रदेश की जमींदारी विनाश और भूमि व्यवस्था अधिनियम UP Z A L R के अनुसार एक व्यक्ति कुल मिलाकर कितने से अधिक भूमि नहीं रख सकता है? इसका आंसर है 12.5 एकड़। 12.5 एकड़ से अधिक उत्तर प्रदेश, ठीक है, UP Z A L R के अनुसार एक व्यक्ति कुल मिलाकर 12.5 एकड़ से अधिक की जमीन नहीं रख सकता है। नेक्स्ट है UP Z A L R अधिनियम के तहत उप परिवर्तन का अर्थ क्या है? द शीर्षक विलेख का परिवर्तन। क्या है इसका? शीर्षक विलेख का परिवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, UP Z A L R अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत विदेशी नागरिक भूमि का अधिग्रहण नहीं कर सकता है? इसका आंसर है एक सौ चौवन ए। एक सौ चौवन ए के अनुसार दोस्तों कोई भी विदेशी नागरिक जो है वो भूमि का अधिग्रहण नहीं कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों, हालाँकि एक विदेशी नागरिक भारत में भूमि का अधिग्रहण नहीं कर सकता है, लेकिन अगर वह प्राप्त कर, करेगा तो उसकी अनुमति किससे लेनी पड़ेगी? हिस्सा राज्य सरकार से। अगर मान के चलो कोई भाई बाहर से आता है, कोई विदेशी आता है, वो यूपी में जमीन लेना चाहता है, तो ऐसे थोड़ी ना उसको जमीन नाम हो जाएगी, ऐसे नहीं हो सकता है। उसको राज्य सरकार से परमिशन लेनी होगी, ठीक है, जिस भी राज्य में लेगा। धारा एक सौ बी के उल्लंघन द्वारा अनुसूचित जाति के व्यक्ति द्वारा किया गया हस्तांतरण शून्य है। क्या है? शून्य है। दोस्तों जो ये धारा है जो इंपॉर्टेंट आ रही है ये आपके एग्जाम में आने वाली है, ध्यान रखना, ठीक है। सबसे पहली बात है सीर का मतलब क्या है? सीर का मतलब स्वयं है, इसका आंसर ए हो जाएगा। इसका आंसर क्या है दोस्तों? स्वयं, ए इसका आंसर है। राजस्व न्यायालय की परिभाषित, राजस्व न्यायालय परिभाषित है। राजस्व न्यायालय किसमें परिभाषित है दोस्तों? राजस्व न्यायालय आप सीपीसी सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा पाँच दो में देख सकते हो और भूमि राजस्व अधिनियम धारा चार आठ में भी देख सकते हो। आ और बा दोनों इसका आंसर है। राजस्व न्यायालय में कौन शामिल नहीं है? राज्य सरकार। कौन शामिल नहीं है? राज्य सरकार। कितनी तरह से उप परिवर्तन किया जा सकता है? दो तरीके से। बीस का आंसर हो जाएगा दो तरीके से। कानूनगो किस अधिकारी को और कितने समय में उप परिवर्तन की आख्या भेजता है? तहसीलदार को तीन महीने के भीतर। कानूनगो जो अधिकारी, कानूनगो तहसीलदार को तीन महीने के भीतर उप परिवर्तन की आख्या भेजता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आसामी का किराया देने का दायित्व किसको है? पहले भी क्वेश्चन आया था, दोनों को, भूमि धारकों को और ग्राम सभा को, दोनों को है। ए इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, तो ए इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इस तरीके क्वेश्चन कर लेना, बाकी जो इंपॉर्टेंट है ये कराता हूँ मैं। भूमि प्रबंधन अधिनियम समिति, भूमि प्रबंधन समिति का निम्न में से कौन सा कार्य नहीं है? इसका आंसर है दोस्तों ये सभी भूमि प्रबंधन समिति के कार्य। भूमि प्रबंधन समिति के क्या क्या कार्य है मैं आपको बताऊं। ग्राम सभा द्वारा वादों का संचालन एवं अभिवाज अभियोजन, भूमि का स्थायीकरण एवं प्रबंधन, हॉट हाट बाजार एवं मेलों का प्रबंध करना, ये सब भूमि प्रबंध समिति के कार्य है। कौन सा कार्य नहीं, ठीक है, ये सब कार्य, तो डा इसका आंसर हो जाएगा। पैनल अधिवक्ता को किस धारा के तहत परिभाषित किया गया है? 127 बी के अंतर्गत। किसके अंतर्गत? 127 बी के अंदर। बंदोबस्त अधिकारी की नियुक्ति कौन करेगा? राज्य सरकार। राज्य सरकार बंदोबस्त अधिकारी की नियुक्ति करेगा, ठीक है। आगे है यूपी जेड एल आर अधिनियम के अनुसार पेड़ों की कोई विशिष्ट भूमि जिसमें इतनी संख्या में पेड़ लगाए गए हैं कि ये भूमि को किसी अन्य उद्देश्य के लिए मुख्य रूप से इस्तेमाल करने से रोकते हैं, क्या कहलाते हैं? उपजाऊ भूमि। उसको हम क्या बोलेंगे? उपजाऊ भूमि। बुंदेलखंड में चार पॉइंट आठ सौ पिचहत्तर एकड़ से कम भूमि क्या कहलाती है? टुकड़ा। क्या कहलाती है? टुकड़ा। चाहे कोई भी जमीन हो दोस्तों, फोर पॉइंट आठ सौ पिचहत्तर एकड़ से कम की जो ज़मीन होती है उसको टुकड़ा कहा जाता है। वह तिथि जिसमें जमींदारी को समाप्त किया गया है उसको क्या कहा जाता है? निहित होने की तिथि, निहित होने की तिथि। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उत्तर प्रदेश किराएदारी अधिनियम से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये वही क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पेपर ही मैं आपको दिखा रहा हूँ, सोल्ड क्वेश्चन पेपर है मेरे पास। उत्तर प्रदेश किराएदारी अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस के बाद भी जमींदार किसी किस भूमि का अधिग्रहण कर सकता है? खुद कासत भूमि। किसकी? खुद कासत भूमि। किराएदार पट्टा दुआमी पर भूमि जोते तो क्या कहलाता है? उप, इसका आंसर हो जाएगा सीर भूमि का किराएदार, ठीक है। मुआवजे अधिकारी सबसे पहले क्या बनाता है? मुआवजा अधिकारी सबसे पहले प्रारूप रोल बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, धारा एक सौ सत्तावन ए ए के अंतर्गत एक अनुसूचित जाति का व्यक्ति भूमि हस्तांतरित किस क्रम में कर सकता है? सही क्रम बताए, किस क्रम में करेगा? इसका आंसर है, मैं आपको बताता हूँ, इसका आंसर बा है। क्या है? बा। पहला दो, दूसरा भूमिहीन कृषि मजदूर, फिर उसके बाद सीमांत किसान, फिर उसके बाद छोटे किसान, फिर पंचायती क्षेत्र के लोगों द्वारा नागरिक का, ठीक है। अगला क्वेश्चन, जायदाद का मतलब क्या है? वह क्षेत्र है, कौन सा क्षेत्र है? आ और बा दोनों। खतौनी में स्थायी पट्टा धारकों से संबंधित, जो कि खेवट में उल्लेखित है, आ और बा दोनों हो जाएगा, ठीक है। जायदाद से संबंधित कौन सा कथन सत्य नहीं है? कौन सा कथन सत्य नहीं है? एक सौ छप्पन, धारा एक सौ पचास से एक सौ छप्पन के अंदर अगर संप्रण दिया गया है, संप्रण, तो ये इसका हो जाएगा, ठीक है, सत्य नहीं है। कौन सा कथन सत्य है? इसमें अभी दिया नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें भी नहीं दिया, आ जाओ भाई। इस अधिनियम के तहत कौन सी धारा भूमि को पट्टे पर देने पर रोक लगाती है? एक सौ छप्पन, धारा एक सौ छप्पन। किसकी अनुमति से एक भूमिधर दूसरे भूमिधर से अपनी भूमि का विनिमय कर सकता है? किसकी अनुमति लेनी पड़ती है? इसका आंसर है सहायक कलेक्टर, ठीक है, सहायक कलेक्टर से आपको अनुमति लेनी पड़ेगी। किस धारा के अनुसार एक भूमिधर अपनी भूमि को गिरवी नहीं रख सकता है? इसका आंसर है दोस्तों एक सौ धारा एक सौ पचपन। सीमा चिन्ह का अनुरक्षण कौन करता है? सीमा चिन्ह, ठीक है, सीमा चिन्ह का अनुरक्षण ग्राम सभा करते हैं। कौन? ग्राम सभा। नेक्स्ट है record of record of right कहाँ दिया गया है? रिकॉर्ड ऑफ राइट कहाँ दिया गया है? कौन सी धारा में दिया गया है दोस्तों? भूमि राजस्व अधिनियम की धारा 32 में दिया गया है। भूमि राजस्व अधिनियम की धारा 32 में दिया गया है। ये अधिनियम भी आपके में आएगा।
ये क्वेश्चन पेपर में आपको करवा रहा हूँ। जमींदारी उन्मूलन समिति के अध्यक्ष कौन थे? गोविंद वल्लभ पंत, ठीक है, साइज़ का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सायर कौन है? सायर दोस्तों भूमिधर है, कौन है? भूमिधर है, ए इसका आंसर हो जाएगा। स्त्री जब बिना वसीयत के मर जाती है तो भूमि के उत्तराधिकार का प्रावधान कहाँ किया गया है? इसका आंसर धारा एक सौ चौहत्तर में, ठीक है, UP Z L R act में धारा एक सौ चौहत्तर में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भूमि राजस्व अधिनियम के अंतर्गत कौन सा अपीलीय और पुनरीक्षण न्यायालय नहीं है? इसका आंसर है दोस्तों आयुक्त। क्या आयुक्त है वो अपीलीय और पुनरीक्षण न्यायालय नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं दोस्तों, हम्म, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। पैंतालीसवां, परित्याग लागू होता है अगर भूमिधर अधिनियम, भूमिधर अपनी भूमि का उपयोग नहीं करता है। इसका आंसर लगातार दो साल तक, लगातार दो साल तक। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, गैर हस्तांतरण, गैर हस्तांतरणीय अधिकार वाला भूमिधर हस्तांतरणीय अधिकार वाला भूमिधर बन सकता है। जो गैर हस्तांतरणीय अधिकार वाला जो भूमिधर होता है वो हस्तांतरणीय अधिकार वाला भूमिधर कब बन सकता है? ठीक है, वो बन सकता है, क्या बन सकता है? जी हाँ, कथन सत्य है, बन सकता है। ठीक है, सीमा या सर्वेक्षण निशान को मिटाने का दंड कितना है? पचास रुपये। कितना? पचास रुपये। कलेक्टर के आदेश के खिलाफ अपील उत्तर प्रदेश राजस्व अधिनियम के अंतर्गत निहित होगी। इसका आंसर है आयुक्त में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्व अधिनियम के अंतर्गत शोषण अंतर्गत संशोधन का अधिकार किस प्राधिकरण के पास है? इन सभी के पास, आयुक्त के पास, रिकॉर्ड अधिकारी, कलेक्टर के पास, जो राजस्व अधिनियम के अंतर्गत संशोधन का अधिकार है उनके पास। ठीक है, आगे क्वेश्चन है दोस्तों, भूमि राजस्व अधिनियम के अंतर्गत गांवों को, गांवों की सूची कौन तैयार करेगा? कलेक्टर। सभी बिचौलिया अपनी संपत्ति का कितने गुना मुआवजा पाने का हकदार है? सा, इसका आठ गुना। कितना? आठ गुना। यूपी जेड एल आर अधिनियम के अंतर्गत के अनुसार निजी कुएँ, आबादी के पेड़ और इमारतें व्यवस्थित होती है वर्तमान स्वामी के साथ। यूपी जेड एल आर अधिनियम की धारा नौ के अंतर्गत निजी कुओं, आबादी के पेड़ों, इमारतों की व्यवस्था के लिए व्यक्ति को गाँवों में निवास शायद करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ठीक है, इसका इसका आंसर जाएगा धारा नौ में बताया गया है।
ये आ जाते हैं हम यहाँ पे। यूपी जेड एल आर अधिनियम की धारा 79 के अंतर्गत आवेदन जो दिया गया कलेक्टर द्वारा हस्ताक्षरित होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों 30 अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन को नियुक्त तिथि के रूप में जाना जाता है, क्यों? इसका आंसर है दोस्तों अधिवासी। अधिवासी को सीरदारी अधिकार प्रदान किया गया है, ठीक है। यूपी जेड एल आर के अधिनियम के किस अध्याय में पुनर्वर पुनर्वसन अनुदान को दिया गया है? पांच, कितने, कौन से अध्याय में? पांचवें अध्याय में। क्षतिपूर्ति का आकलन से संबंधित नियम बनाने की शक्ति किसमें है? बा, दा इसका आंसर हो जाएगा बा व सा दोनों में, बा व सोन दोनों में, राज्य सरकार को भी और आयुक्त को भी है। भूमि प्रबंध समिति क्या है? भूमि प्रबंध समिति दोस्तों एक कार्यकारी निकाय है। क्या एक कार्यकारी निकाय है? भूमि भूमिधर या आसामी को धारा 209 के अंतर्गत वाद दायर करने की समय सीमा क्या है? तीन वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहां ग्राम सभा या स्थानीय प्राधिकरण में निहित संपत्ति को नुकसान पहुंचाया गया है या उसका दुरुपयोग किया गया है, भूमि प्रबंध समिति इसकी जानकारी देगी। आ इसका आंसर हो जाएगा सहायक कलेक्टर को। संपरण के मामले में, संपरण के मामले में कब्जे की सुपुर्दगी आवश्यक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमि जोत अधिनियम की धारा 35 ए के अंतर्गत अधिकतम सीमा का आरोपण लगाने पर कोई भी न्यायालय अपराध का संज्ञान नहीं ले सकता है बिना पूर्व अनुमति के। राज्य सरकार की, क्या है? राज्य सरकार की, ठीक है। यहाँ पर आता है रिसीवर को नियुक्त करने की शक्ति किस धारा में दी गई है? रिसीवर को नियुक्त करने की शक्ति धारा दो सौ छियासी ए में दी गई है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन हम करते हैं दोस्तों, भूमि राजस्व अधीन भूमि राजस्व इकट्ठा करने की जिम्मेदारी किसकी है? राज्य सरकार की, ठीक है। तो ऐसे वीडियो के लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। और भी मैं MCQ Question लेने लाने वाला हूँ जो आपके पिछले साल के क्वेश्चन पेपर है, जो अब एग्जाम में आने वाले इंपॉर्टेंट नोट्स फटाफट में बनाने वाला, टाइम बहुत कम है, ठीक है दोस्तों। और ये अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी। तो आप मेरे लो हिंदी बाबा चैनल को, टेलीग्राम को ज्वाइन करिए, आपको वहाँ से मिल जाएगी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।